जो भी होता है, अच्छे के लिए ही तो होता है। गौतम बुद्ध की शिक्षाएं हमें जीवन के हर पहलू में माड़ दर्शन करती हैं। उन में से एक महत्वपूर्ण शिक्षा यह है कि जो भी होता है, अच्छे के लिए ही होता है। कहानी हमें सिखाती है कि हमें कभी भी आशा नहीं खोनी चाहिए चाहे परिस्थेती कैसी भी हो गौतम बुद्ध के समय में उनके पास कई अनुयाई थे जिन में से एक सबसे प्रिय शिश्य था आनंद एक दिन बुद्ध और आनंद एक धने चंगल से गुजर रहे थे चलते चलते बुद्ध ने आनंद को एक पेड़ के नीचे बैठने को कहा और स्वयान ध्यान में लीन हो गए अनंद को ये समझ में नहीं आया कि बुद्ध ने अचानक से क्यों रुकने को कहा लेकिन वे बुद्ध की आग्या का पालन करते हुए वहां बैठ गए कुछ समय बाद आनंद ने देखा कि एक विशैला सांप उनकी ओर धीरे धीरे आ रहा है वे अत्यंत भैभीत हो गए और सोचने लगे कि अब उनका आंध निकट है लेकिन अचानक सांप बिना किसी आक्रमर के वापस जंगल की ओर चला गया आनंद ने राहत की सांस ली और बुद्ध की ओर देखा जो अभी भी ध्यान में मगन थे जब बुद्ध ने अपनी आखें खोली तो आनंद ने उनके चरणों में गिर कर पूछा गुरुद्ध क्या आपको पता था कि यहां एक विशैला सांप था बुद्ध मुस्कुराई और बोले हाँ आनंद मुझे पता था लेकिन मैंने तुम्हें यहां इसी रुकने को कहा क्योंकि इस जंगल के दूसरी और एक शिकारी दल था यदि तुम आगे बढ़ते तो वे तुम्हें देख सकते थे और तुम्हें मार सकते थे यह विशैला सांप तुम्हारे लिए कोई खत्रा नहीं था च्योंकि इसका मार्ग बदल चुका था अनन्द ने बुद्ध के चरणों में गिरकर खरतग्यता विक्त की और कहा कुरुदेव आपकी शिक्षा ने मुझे आज सिखाया कि जो भी होता है वह अच्छे के लिए ही होता है यदि मैं आगे बढ़ता तो निश्चित ही मैं मर जाता लेकिन ने मर जाता आपने मुझे यहां रोक कर मेरी जान बचा ले बुद्ध ने आनन्द को समझाया जीवन में कई बार हमें नहीं समझ में आता कि हमारे साथ क्यों ऐसा हो रहा है लेकिन हमें विश्वास रखना चाहिए कि सब कुछ अच्छे के लिए ही होता है हमें अपने कर्म पर ध्यान केंदरित करना चाहिए और परणामों की चिंता नहीं करनी चाहिए यह कहानी हमें सिखाती है कि चाहे जो भी परिस्थितियां हो हमें हमेशा धैरे और विश्वास बनाए रखना चाहिए जो भी होता है वो हमारे सरवोत्तम के लिए ही होता है जीवन की चुनोतियां हमें मजबूत और अधिक परिपक्व बनाती है बुद्ध की ये शिक्षा आज भी हमें प्रेरिद करती है कि हमें कभी भी आशा नहीं खोनी चाहिए और जीवन के हर क्षण को एक अवसर के रूप में देखना चाहिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो और आपको इससे कुछ सीखने को मिला हो तो प्रिपया इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल लाइफ कमपस को सबस्क्राइब करें हम आपके लिए और भी प्रेणा दाय कहानिया और जीवन की महत्वपूर्न शिक्षाएं लेकर आते रहेंगे अपने विचार और सुझाव नीचे कमेंट्स में जरूर साजह करें याल्द रखें हर परिस्थिती में आशा बनाए रखें और विश्वास रखें कि जो भी होता है सचे के लिए ही होता है